नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने श्रद्धालुओं के साथ दिया अर्घ। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन रविवार को अपनी धर्मपत्नी kalpana Soren एवं दोनों पुत्रों के साथ छठ व्रतियों के बीच पहुंचकर अस्ताचलगामी सूर्य को अर्घ देकर आस्था के महापर्व छठी मैया की पूजा की। मुख्यमंत्री ने भगवान भास्कर से Jharkhand वासियों के सुख समृद्धि के लिए आशीर्वाद मांगा है। मुख्यमंत्री शाम सपरिवार Ranchi के नक्षत्र वन स्थित हटनिया तालाब पहुंचे तथा सैकड़ों व्रतियों के बीच छठ पूजा में शामिल हुए। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा है कि यह महापर्व सूर्य भगवान की आराधना के लिए जाना जाता है। छठ महापर्व प्रकृति की पूजा का प्रतीक है। प्रकृति पर आस्था और उससे जुड़ा भारतीय संस्कृति की परंपरा रही है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि हमारी माताएं बहनें बहत्तर घंटे का व्रत रखकर भगवान भास्कर की आराधना करती हैं। यह हजारों साल पुरानी अद्भुत परंपरा है। दस साल की उम्र से दौड़ रही एथलीट जूली को मदद की जरूरत। धनबाद के बलियापुर की एथलीट तेज धावक जूली को आज आपकी मदद की जरूरत है। बता दें, जूली जिंदगी और मौत से जंग लड़ रही है। परिवार की आर्थिक स्थिति बेहतर नहीं है। बेटी की जिंदगी बचाने और बेहतर इलाज के लिए दर दर भटक कर चंदा इकट्ठा कर रहे हैं। चिकित्सकों ने उसे Ranchi स्थित रिम्स रेफर कर दिया है, लेकिन स्वजनों का कहना है कि इतने पैसे नहीं हैं कि उसका बेहतर इलाज करा सके। बता दें, Dhanbad district champion athlete Julie सड़क हादसे में एक दिन पहले घायल हो गई थी। बलियापुर के बंदरचुआ निवासी 16 वर्षीय तेज धावक जूली महतो सड़क दुर्घटना में गंभीर रूप से घायल हो गई थी। उसके सिर में चोट आई है, जिसके वजह से अभी तक होश नहीं आया है। रिम्स के डॉक्टरों की टीम ने घायलों के इलाज का लिया जायजा। dumka में गैस टैंकर विस्फोट में घायल मरीजों के इलाज का जायजा लेने रविवार को Ranchi के डॉक्टरों की एक टीम फूलो झानो मेडिकल कॉलेज अस्पताल पहुंची और मरीजों को जांच कर आवश्यक दिशा निर्देश दिया। उन्होंने चल रहे इलाज को संतोषप्रद बताया है और कहा है कि मरीज खतरे से बाहर हैं। आपको बता दें कि Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने संज्ञान लेते हुए ट्वीट किया था कि Ranchi रिम्स के चिकित्सकों की टीम dumka जाएगी और अग्निकांड के पीड़ित मरीजों का इलाज का जायजा लेगी। बता दें, dumka जिले के हंसडीह थाना क्षेत्र के बढ़ैत गांव में चार दिन पूर्व एक गैस टैंकर विस्फोट में आसपास के कई ग्रामीण घायल हुए थे। जमशेदपुर एएफसी ने नॉर्थ यूनाइटेड को एक जीरो से हराया। जमशेदपुर एएफसी ने अपने घरेलू समर्थकों के सामने हीरो इंडियन सुपर लीग 2022-23 में पहली जीत हासिल कर ली है। रेड माइनर्स ने अपने घरेलू मैदान जेआरडी टाटा स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एएफसी को एक जीरो से हरा दिया है। मैच का एकमात्र गोल करने के लिए कप्तान पीटर हॉटले को हीरो ऑफ the match घोषित किया गया।
बता दें, सीजन में पहली जीत से मुख्य कोच एडी ब्रूथेड की टीम जमशेदपुर एएफसी ने अंक तालिका में दसवें से छठे स्थान पर उछाल लगा ली है। अफसरों ने ही लूटा गरीबों का सरकारी अनाज, पलामू डीसी ने किया निलंबित। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत एनएफएसए मदद में अनियमितता बरतने व खाद्यान्न घोटाले के आरोप में उपायुक्त अंजनेयुलु दोड्डे ने हुसैनाबाद के राज्य खाद्य निगम गोदाम के सहायक गोदाम प्रबंधक सह जनसेवक अरविंद कुमार सिंह को निलंबित कर दिया है। साथ ही जनसेवक अरविंद कुमार सिंह से सोलह लाख एक हज़ार तीन सौ चौवालीस रुपए की वसूली करने हेतु संबंधित अधिकारियों को निर्देशित किया है। निलंबित अवधि में जनसेवक का मुख्यालय सदर मेदिनीनगर निर्धारित किया गया। बता दें, जनसेवक के निलंबन के पश्चात उपायुक्त ने हुसैनाबाद के प्रखंड विकास पदाधिकारी को जनसेवक सह सहायक गोदाम प्रबंधक के विरुद्ध विभागीय कार्रवाई प्रारंभ करते हुए प्रपत्र क में आरोप पत्र गठित कर एक सप्ताह के अंदर नियमानुसार अग्रसारित करने हेतु उप विकास आयुक्त को निर्देशित किया है। Jharkhand में तीन नवंबर से शुरू होगी प्रदेश स्तरीय भारत जोड़ो यात्रा। कांग्रेस नेता राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा अभी तेलंगाना में है। कन्याकुमारी से कश्मीर तक पैंतीस सौ सत्तर किलोमीटर लंबी राहुल गांधी की यात्रा से कांग्रेस नेता उत्साहित हैं। जिन राज्यों से राहुल गांधी की यात्रा नहीं गुजर रही है, उन राज्यों में भी कांग्रेस कार्यकर्ता स्थानीय और जिला स्तर पर पद यात्रा निकाल रहे हैं। बता दें, Jharkhand में भी पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोधकांत सहाय के संयोजन में प्रदेश स्तरीय भारत जोड़ो यात्रा की पूरी टीम बनी हुई है। Jharkhand में अब दीपावली और छठ के बाद तीन नवंबर से राज्य में प्रदेश स्तरीय भारत जोड़ो यात्रा के दूसरे चरण की शुरुआत होगी। मंत्री बन्ना गुप्ता परिवार के साथ दिया अर्घ। छठ महापर्व को लेकर व्रतियों ने रविवार को व्रतियों ने पहला अर्घ शनिवार की शाम अस्ताचलगामी भगवान भास्कर को प्रदान किए। वहीं मंत्री बन्ना गुप्ता ने परिवार के साथ कदमा घाट पहुँचे। मंत्री बन्ना गुप्ता कदमा घाट पहुंचकर अपने परिवार के साथ शाम अस्ताचलगामी भगवान भास्कर को अर्घ दिए। गढ़वा में छठ घाट पर दौरा लेकर गए स्कूल संचालक को गोली मारी। गढ़वा में अपराधियों का मनोबल दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। यही वजह है कि अपराधी एक के बाद एक घटना को अंजाम देते जा रहे हैं। गढ़वा थाना क्षेत्र के बेलचंपा स्थित ज्ञान निकेतन स्कूल के संचालक अमित कुमार सिंह उर्फ बबलू सिंह को गोली मारकर घायल कर दिया गया। उन्हें सदर अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती किया गया है। गोली उनके हाथ में लगी है। चिकित्सकों ने घायल की हालात खतरे से बाहर बताई है। जानकारी के अनुसार अमित सिंह के घर में छठ पर्व हुआ था और शाम को वे दौरा लेकर घाट पर गए थे।
मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा, सूर्य भगवान से सीख लेनी चाहिए। Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता अपनी पत्नी के साथ कदमा नील सरोवर छठ घाट पहुंचे, जहां उन्होंने अस्ताचलगामी भगवान भास्कर को अर्घ दिया और राज्य की खुशहाली की कामना की है। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि देश के प्रधानमंत्री और सभी राज्य के मुख्यमंत्री को भगवान सूर्य से सीख लेनी चाहिए। चाहिए कि जब सूर्य पूरी सृष्टि से जल लेते हैं तो किसी को कुछ पता नहीं चलता, लेकिन जब बारिश करते हैं तो सब हरा भरा कर देते हैं। वैसे ही सरकारों को भी करना चाहिए कि जब टैक्स में ले तो कुछ पता न चले, लेकिन जब सरकारें जनता का कर वापस करे तो पता चले कि देश और राज्य में उन्नति के मार्ग प्रशस्त हो रहे हैं। बिरसा मुंडा की जयंती पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू आ रही खूंटी। भगवान बिरसा मुंडा की जयंती पर 15 नवंबर को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू धरती अब्बा भगवान बिरसा मुंडा के गांव खूंटी के उलिहातू आएंगी। यहां राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू भगवान बिरसा मुंडा को श्रद्धांजलि अर्पित करेंगी और सभा को संबोधित भी करेंगी। इससे पहले Jharkhand की राज्यपाल रहते हुए द्रौपदी मुर्मू एक बार उलिहातू आ चुकी हैं। बता दें, द्रौपदी मुर्मू खूंटी आने वाली पहली राष्ट्रपति होंगी। 22 साल पहले 15 नवंबर को Jharkhand राज्य का गठन हुआ था। केंद्र सरकार ने पिछले साल 15 नवंबर को आदिवासी दिवस के रूप में भी मनाने की घोषणा की है और जनजातीय महोत्सव भी मना रही है। रांची छठ घाटों पर उमड़ा आस्था का जनसैलाब। लोक आस्था के महापर्व छठ के रंग में पूरा Jharkhand रंगा दिख रहा है। रांची सहित अन्य जिलों के घाटों पर छठ व्रतियों ने छठ के तीसरे दिन रविवार को डूबते हुए सूरज को अर्घ दिया। सोमवार को उदयमान सूर्य को अर्घ दिया जाएगा। इसके बाद छठ व्रती भोजन करेंगी। इसके साथ ही चार दिवसीय छठ व्रत संपन्न हो जाएगा। बता दें, अर्घ को लेकर घाटों पर सरकार की तरफ से खास व्यवस्था की गई है। व्रतियों ने तालाब, नदी आदि पानी के स्रोत में खड़े होकर डूबते हुए सूरज को अर्घ दिया। प्रसाद की वस्तुओं से भरे बांस से बने सूप और टोकरियों को घाट पर ले जाया गया, जहां सूर्य देव और छठी मैया को संध्या अर्घ दिया गया। Jharkhand में 2000 करोड़ की लागत से बनेगी 31 सड़कें। पथ निर्माण विभाग की ओर से तीन दर्जन से अधिक सड़क योजनाओं का डीपीआर तैयार करा लिया गया है। करीब 2000 करोड़ की योजनाओं का डीपीआर बना है। अब इन्हें जल्द ही स्वीकृति दी जाएगी। ऐसे में इनकी तकनीकी और प्रशासनिक स्वीकृति की प्रक्रिया शुरू हो गई है। फिर टेंडर करके काम शुरू कराया जाएगा। बता दें, यह लक्ष्य रखा गया है कि इसी साल इन योजनाओं पर काम शुरू कराया जा सके। इन योजनाओं का डीपीआर तैयार कराया गया है।
Jharkhand इंडस्ट्रियल पार्क पॉलिसी लागू। Jharkhand industrial park and logistic policy 2022 लागू हो गई है। अब राज्य में निजी क्षेत्र के जो भी औद्योगिक पार्क या लॉजिस्टिक पार्क बनाए जाएंगे, उन्हें राज्य सरकार की इस नीति का लाभ मिल सकेगा। बता दें, नई नीति में इंडस्ट्रियल पार्क के आकार और क्षमता के अनुरूप सब्सिडी का प्रावधान किया गया है, जिसमें परियोजना लागत के 50 प्रतिशत तक सब्सिडी दिए जाने का प्रावधान है, पर इसमें अपर लिमिट तय कर दी गई है। Jharkhand के अपर महाधिवक्ता पर गेस्ट हाउस बुक कराने का आरोप। ईडी ने दिल्ली शराब कांड में Jharkhand के अपर महाधिवक्ता राजीव सिंह का बयान दर्ज किया है। उन पर शराब व्यवसाय से जुड़े लोगों के लिए गेस्ट हाउस बुक कराने का आरोप है। इस मामले में ईडी की ओर से जारी समन के आलोक में राजीव सिंह 28 अक्टूबर को दिल्ली स्थित ईडी के कार्यालय में हाजिर हुए, जहां उनका बयान दर्ज किया गया था। श्री सिंह सुप्रीम कोर्ट में Jharkhand के अपर महाधिवक्ता हैं। बता दें, ईडी ने दिल्ली शराब घोटाले की जांच के दौरान पाया था कि उत्तम अलवा स्टील कंपनी का गेस्ट हाउस बुक कराया गया था। कुख्यात कृष्ण मंडल की हत्या के आरोपित को पीट कर मार डाला। साहेबगंज के जीरवाबाड़ी ओपी क्षेत्र के चानन निवासी कुख्यात अपराधी कृष्ण मंडल हत्याकांड के नामजद आरोपित महेंद्र साव को रविवार की सुबह कुछ लोगों ने पीट पीट कर मार डाला। सूचना मिलने पर पुलिस चानन गांव पहुंची और महेंद्र साव को इलाज के लिए सदर अस्पताल लाया, जहां कुछ देर बाद उसकी मौत हो गई। बता दें, घटना के बाद चानन गांव में भारी तनाव है। कृष्ण मंडल के परिवार के सभी पुरुष सदस्य गांव छोड़कर फरार हो गए हैं। गांव को पुलिस छावनी में तब्दील कर दिया गया है। स्कूलों में इंस्पेक्शन करेंगे अधिकारी, नवंबर में देंगे रिपोर्ट। Jharkhand के सरकारी स्कूलों का तीन साल बाद अधिकारी निरीक्षण करेंगे। इसके लिए राज्य मुख्यालय स्तर से अधिकारियों को जिलावार जिम्मेवारी सौंपी गई है। प्राथमिक शिक्षा निदेशक चंद्रशेखर, माध्यमिक शिक्षा दिनेश सुनील कुमार, Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी समेत मुख्यालय के अन्य पदाधिकारी इस काम में लगाए गए हैं। पश्चिमी सिंहभूम में अर्घ देने के दौरान टला बड़ा हादसा। Jharkhand में महापर्व छठ का उल्लास है, चारों तरफ छठ के गीत गूंज रहे हैं। इसी बीच पश्चिमी सिंहभूम में छठ घाट पर हादसा हो गया है। इसमें पांच लोग घायल हैं। सीढ़ी टूटने की वजह से यह हादसा हुआ। बता दें, लोक आस्था का महापर्व छठ के अवसर पर रविवार शाम को पश्चिमी सिंहभूम के चक्रधरपुर के पुरानी बस्ती के छठ घाट पर डूबते सूरज को अर्घ देने के दौरान बड़ा हादसा टल गया है। अर्घ देने के दौरान सीढ़ी टूट जाने से लोग बड़ी संख्या में पानी में गिर गए। लोगों के सहयोग से इन्हें पानी से बाहर निकाला गया। इस घटना में पांच लोग घायल हो गए हैं, इनका इलाज किया जा रहा है।
पलामू में देखते बनती है लोक आस्था के महापर्व छठ। लोक आस्था का महापर्व छठ पलामू की सांस्कृतिक विरासत है। पारंपरिक तरीके से वर्षों से मनाया जा रहा है। यह महापर्व यहाँ की संस्कृति में रचा बसा है। इसे लेकर यहाँ के लोगों में श्रद्धा देखने को बनती है। यही कारण है कि पवित्रता के महान पर्व को लेकर लोगों को साल भर से इंतजार रहता है। वैश्विक महामारी कोरोना के कारण पिछले दो वर्षों से छठ महापर्व को लेकर लोगों को उत्साह थोड़ा फीका पड़ गया था, लेकिन इस बार उत्साह चरम पर है। अन्य जगहों की तरह पलामू में भी दो बार छठ मनाया जाता है। चैत माह की षष्ठी तिथि को चैती छठ, वहीं कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को छठ मनाया जाता है। Jharkhand congress के कार्यकारी अध्यक्ष जलेश्वर महतो के बिगड़े बोल। पूर्व मंत्री सह Jharkhand congress के कार्यकारी अध्यक्ष जलेश्वर महतो द्वारा धनबाद जिले के एक समारोह में ब्राह्मणों के खिलाफ अभद्र टिप्पणी करने पर अखिल भारतीय ब्राह्मण महासभा के पदाधिकारियों द्वारा कड़ी प्रतिक्रिया व्यक्त की गई। इस संबंध में अखिल भारतीय ब्राह्मण महासभा के प्रदेश प्रभारी सेवानिवृत्त अवर निरीक्षक अरुण कुमार शर्मा ने कहा है कि जलेश्वर महतो कांग्रेस के सम्मानित पद हैं, इसके बाद भी ब्राह्मणों के खिलाफ इस तरह की भाषा का प्रयोग कर रहे हैं। इसका साफ मतलब है कि वे मानसिक रूप से दिवालिया हो गए हैं। उन्हें अपना इलाज किसी अच्छे मनोचिकित्सक से कराना चाहिए। पूर्वी सिंहभूम से नाबालिग का रेस्क्यू। चाइल्ड लाइन की टीम ने पूर्वी सिंहभूम जिले के गालूडीह के रंजीत मोहरी के घर से डुमरिया की एक नाबालिग मजदूर को बरामद किया है। सूचना मिलने के बाद चाइल्ड लाइन के टीम लीडर राकेश मिश्रा के नेतृत्व में स्थानीय पुलिस के साथ रंजीत मोहरी के घर से अगस्त में इस नाबालिग को बरामद किया गया था और उसके पैतृक घर डुमरिया के बाड़ा काजिया में उसकी मां को सौंप दिया गया था। चाइल्ड लाइन की टीम ने बताया है कि लड़की जब करीब सात से आठ साल की थी तब से रंजीत मोहरी के घर में काम कर रही थी। धनबाद के स्कूल में लड़कियों की संख्या अधिक। धनबाद के सरकारी विद्यालय में पढ़ाई करने में अब लड़कियां लड़कों से काफ़ी आगे निकल गई हैं। जिले के हर प्रखंड में दूसरी कक्षा से लेकर बारहवीं कक्षा तक में लड़कियों की संख्या अधिक है, जबकि अंतिम जनगणना में आधी आबादी की संख्या पुरुषों की तुलना में काफ़ी कम है। साल 2011 में हुई जनगणना के अनुसार जिले में 1000 पुरुषों की तुलना में सिर्फ 909 महिलाएं ही हैं। इससे उलट सरकारी विद्यालयों की पढ़ाई में हर कक्षा में लड़कियों की संख्या लड़कों से आगे निकल गई है। आंकड़े बता रहे हैं कि अब लड़कियां मैट्रिक के बाद भी पढ़ाई छोड़ नहीं रही हैं। यही कारण है कि बारहवीं में भी लड़कों की तुलना में लड़कियों की संख्या अधिक है।
रामगढ़ के दामोदर में भगवान सूरज को अर्घ। Jharkhand के रामगढ़ जिले में रविवार शाम छठ घाटों पर आस्था का जनसैलाब उमड़ पड़ा। अस्ताचलगामी भगवान भास्कर को प्रथम अर्घ देने के लिए शहर के दामोदर नदी घाट और बिजुलिया तालाब घाट पर शाम चार बजे ही भारी संख्या में छठ व्रतियों, महिलाओं, पुरुषों की भीड़ उमड़ पड़ी है। गिरिडीह के सांसद व Jharkhand के पूर्व मंत्री चंद्र प्रकाश ने शहर के थाना चौक घाट पर बनाए गए तोरण द्वार का फीता काटकर छठ पर्व उत्सव का उद्घाटन किया। बता दें, रामगढ़ जिले में इस बार चार दिवसीय छठ पूजा का उत्साह कुछ ज्यादा ही नजर आ रहा है। वजह कोरोना संक्रमण के कारण पिछले दो साल तक यहां खुलकर लोग छठ नहीं मना पाए थे। चार नाबालिग लड़कियों का बेंगलुरु से रेस्क्यू। कोल्हान हेल्पिंग हैंड ने चाइल्ड लाइन चाईबासा और कुछ समाज सेवी की मदद से गोइलकेरा प्रखंड के बांगुरकिया गांव की चार नाबालिग लड़कियों को बेंगलुरु से रेस्क्यू कर बाल विकास समिति चाईबासा और डालसा के सचिव के सामने लाकर कागजी प्रक्रिया कर गांव पहुंचा दिया गया। इन बच्चियों को जून में उनके ही गांव का एक उन्नीस वर्षीय दलाल काम का लोभ दिलाकर बेंगलुरु ले गए थे। ट्रेन से जब ये लोग बेंगलुरु स्टेशन पहुंचे तो आरपीएफ के जवानों ने इन बच्चियों को पकड़ लिया। पुलिस को देखते ही दलाल उन बच्चियों को छोड़कर भाग गया। तब आरपीएफ के जवान ने उन्हें चाइल्ड लाइन को सौंप दिया। तब से बच्चियां चाइल्ड लाइन बेंगलुरु के संरक्षण में थी। साहेबगंज छठ घाट में राजमौली फिल्म की तरह सजावट। छठ को आस्था का, लोक आस्था का महापर्व कहा जाता है। बता दें, गंगा किनारे सजाया गया छठ घाट बाहुबली जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्मों के निर्देशक एस राजमौली की किसी फिल्म के सेट से कम नहीं नजर आ रहा। जीवन में आपने कभी अर्घ तो दिया ही होगा, लेकिन यकीन मानिए महाराजपुर गांव में सजे छठ घाट जैसी साज सजा कहीं नहीं देखी होगी। बता दें, अपने देश के साथ साथ विदेश में भी छठ महापर्व मनाया जाता है। अमेरिका के टेक्सास तक में छठ पूजा की धूम मची है, लेकिन बिहार Jharkhand में इसका उत्साह कुछ अलग ही है। छठ की तैयारी तीन चार माह पूर्व से ही शुरू हो जाती है। साहेबगंज जिले के महाराजपुर गांव के बाहर रहने वाले सभी लोग छठ में जरूर गांव आते हैं। छठ पर्व से एक सप्ताह पूर्व से एक सप्ताह बाद तक यहां उत्साह जैसा माहौल रहता है। छठ घाटों की साज सजा पर इस गांव में दस लाख रुपए से अधिक खर्च किए जाते हैं। कोडरमा छठ घाटों पर उमड़ी भीड़। लोक आस्था का महान पर्व छठ को लेकर रविवार को कोडरमा जिले के विभिन्न घाटों पर लाखों श्रद्धालुओं ने अस्ताचलगामी सूर्य को भक्तिभाव के साथ पहला अर्घ अर्पित किया। सभी घाटों में श्रद्धालुओं की भारी भीड़ उमड़ पड़ी। मौके पर आस्था के साथ साथ सेवा, सामाजिक सद्भाव, भाईचारा भी देखने को मिला। कई छठव्रती व श्रद्धालु दंडवत छठ घाटों तक पहुंचे। छठ घाटों की ओर से जाने वाली सभी मार्गों की विभिन्न समिति के द्वारा साफ सफाई की गई थी।
साथ ही आकर्षक लाइटिंग से सजाया गया है। यहीं विभिन्न समितियों के द्वारा छठ व्रतियों के बीच फल, नारियल, दूध आदि का भी वितरण किया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.